नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो बच्चों, आप लोग के बहुत दिनों से कमेंट्स आ रहे थे कि टीचर ग्रामर भी स्टार्ट करो। तो बच्चों, आप लोगों के लिए मैं जा रही हूँ ग्रामर स्टार्ट करने। ओके, ग्रामर के अंदर जितने भी टॉपिक्स है वो सारे हम कवर करेंगे, चाहे वो टेंस हो, वॉइस हो, डिग्री हो, फिगर ऑफ स्पीच हो या फिर सेंटेंसेस हो, कुछ भी, सारी चीज़ें हम यहाँ पर कवर करेंगे। ओके, तो आज का ये जो वीडियो है, जो हमारा ग्रामर का पहला वीडियो है, इसमें हम क्या सीखने वाले हैं, तो इसमें हम सीखेंगे formsofverbs. ओके, तो ये जो वर्ब के फॉर्म होते हैं ना, ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे जब आप टेंस पढ़ोगे, वहाँ पे वॉइस पढ़ोगे, वहाँ पे डिग्री पढ़ोगे, वहाँ पे, ठीक है, क्योंकि आता है वहाँ पर कि आपको वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज़ करना है, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करना है। तो जब तक आपको ये वर्ब के फॉर्म्स नहीं पता रहेंगे तब तक आप उनका यूज़ कैसे करोगे, राइट। तो इसलिए आपको ये जानना बहुत ही ज़रूरी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, तो एकदम ध्यान से इस वीडियो को देखना। तो सबसे पहले मैं बात करने वाली हूँ वर्ब की। वर्ब होता क्या है? तो वर्ब को हिंदी में कहते हैं क्रिया। जैसे कोई भी काम हम करते हैं ना, तो उसी को हमने क्या बोल दिया, वर्ब बोल दिया। जैसे कि लाफ, ओके, लाफ, हंसना, हम क्या कर रहे हैं, हंस रहे हैं, तो ये क्या है, हम कुछ कर रहे हैं ना, so this is a verb. फिर लर्न बोलो तो हम क्या कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, तो ये भी क्या हो गया, आपका वर्ब हो गया। या फिर आप नहा रहे हो, नहाना, ये भी क्या है, एक क्रिया है, मतलब वर्ब है, ठीक है। टॉक, बातें करना, तो ये भी हम कुछ कर रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं किसके, वर्ब के। तो वर्ब में तीन फॉर्म्स होते हैं, एक तो फर्स्ट फॉर्म होता है, second form and third form. देखो लिखा है ना यहाँ पे, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का सेकेंड फॉर्म और वर्ब का थर्ड फॉर्म। ओके, तो चलो मैं आप लोग को बता देती हूँ तीनों फॉर्म्स। यहाँ पे मैंने कुछ ही वर्ब्स लिए हैं, वैसे बहुत सारे होते हैं, लेकिन मैंने कुछ ही ली, अ, कुछ ही लिए हैं जो डेली यूज़ किए जाते हैं, मतलब जो ज़्यादातर करके यूज़ में आते हैं ना, उन्हीं को मैंने यहाँ पर लिखा है। वैसे और भी होते हैं, अगर आप लोग को चाहिए होगा ना, नहीं तो मैं एक काम करूँगी, पूरे, अ, मतलब जितने भी वर्ब्स रहेंगे ना, उनका पीडीएफ बना करके डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी, आप क्या कर सकते हो, वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ ही लिए, पूरे नहीं लिए। तो चलो अभी शुरू करते हैं। अभी यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसमें क्या है, एब्यूज। ओके, तो सेकेंड फॉर्म इसका क्या होगा, देखो ज़्यादातर वर्ब्स ऐसे होते हैं ना जिसमें अगर आपको सेकेंड और थर्ड फॉर्म उसका बताना है तो आप बस उसके लास्ट में ईडी जोड़ दो। अभी आप यहाँ पे देखोगे ज़्यादातर ऐसे ही आपको वर्ड्स मिलेंगे जिसमें आपको सेकेंड और थर्ड फॉर्म बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, ईडी को जोड़ना पड़ेगा। देखते जाओ बस। एब्यूज, इसका सेकेंड फॉर्म होता है एब्यूज्ड। ओके, देखो ईडी जोड़ दिया लास्ट में, यहाँ पर भी एब्यूज्ड।
समझ में आया आपको इस तरह से। उसके बाद एक्ट, अभी देखो इसमें भी हम क्या करेंगे, ईडी जोड़ेंगे, एक्टेड और एक्टेड, ठीक है। तो ये क्या है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म, मतलब एक्ट का सेकेंड फॉर्म क्या होगा, एक्टेड, और थर्ड फॉर्म भी क्या होगा, एक्टेड ही होगा। एब्यूज का क्या होगा, एब्यूज्ड, और थर्ड फॉर्म क्या होगा, एब्यूज्ड होगा। उसके बाद ऐड का क्या होगा, तो इसमें भी देखना हम ईडी ही जोड़ेंगे, एडेड, और यहाँ पर एडेड, ठीक है। आस्क, इसमें भी देखो ईडी ही जोड़ेंगे। आस्क का सेकेंड फॉर्म अगर आपसे पूछा जाए तो क्या बोलेंगे, आस्क बोलेंगे, और थर्ड फॉर्म पूछा जाए तो भी यही होता है, आस्क ही होता है। ओके, बिकम, अभी इसका सेकेंड फॉर्म क्या होता है, तो इसमें आप ईडी नहीं जोड़ोगे, ठीक है। कुछ कुछ वर्ब्स ऐसे होते हैं जिनमें हमें ईडी नहीं लगाना पड़ता है, ठीक है। कई कई तो ऐसे होते हैं जिनका पूरा वर्ड ही चेंज हो जाता है। जैसे अगर मैं गो की बात करूं, गो मैंने यहाँ पे कहीं लिखा नहीं है, पर गो की अगर मैं बात करूँ ना, देखो गो कहाँ पे लिखूँ मैं, चलो यहीं पे लिख देती हूँ, यहीं पे मैं गो वाला लिख देती हूँ, ठीक है। तो अगर मैं गो की बात करूँ, आप देखना इसका पूरा वर्ड ही चेंज हो जाएगा। सेकेंड फॉर्म होता है वेंट और थर्ड फॉर्म होता है गॉन। देखा आपने, गो वेंट गॉन, पूरा ही चेंज हो गया ना। तो ऐसे भी वर्ड्स होते हैं। यहाँ पे क्या था, बिकम था, तो बिकम का सेकेंड फॉर्म क्या होगा, बिकेम। क्या होता है, बिकम का सेकेंड फॉर्म होता है बिकेम, और थर्ड फॉर्म क्या होता है, तो थर्ड फॉर्म होता है बिकम। ओके, इसको आप कैसे याद करके रख सकते हो, become became become, become became become. Okay, begin, अब बिगिन का सेकेंड फॉर्म क्या होता है, तो बिगिन का सेकेंड फॉर्म होता है बिगिन और थर्ड फॉर्म होता है बिगन। ओके, इस तरह से यहाँ पे ए एन लगा दिया। देखो ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या था, I N, इसमें ए एन लगा दिया और इसमें यू एन लगा दिया, बस। अब कुक, तो कुक में आपको ई डी लगाना है। अगेन देखो ई डी वाला आ गया, ठीक है। कुक का सेकेंड फॉर्म क्या होता है, कुक, और थर्ड फॉर्म क्या होता है, कुक, मतलब दोनों ना सेम होते हैं। अब क्राई, तो क्राई का क्या होता है, तो क्राई का सेकेंड फॉर्म होता है cried. Okay, I E D लगाना है, क्या लगाना है, आई ई डी, वाई को हटा करके आई ई डी लगा देना है। ये तो सेकेंड फॉर्म हो गया। अभी थर्ड फॉर्म क्या होता है, तो थर्ड फॉर्म यही होता है क्राइड, ठीक है, दोनों सेम होते हैं। अभी ड्रॉ का क्या होता है, तो ड्रॉ का सेकेंड फॉर्म होता है ड्रीव। ओके, वैसे एक बार आप पढ़ लोगे आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप ये फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होंगे तो आपको थोड़ा सा लग रहा होगा मुश्किल, लेकिन जब आप ऐसे करके पढ़ते जाओगे ना तो आपको समझ में आएगा। एक बार इसको पढ़िए, फिर और भी जो वर्ब्स है उनके तीनों फॉर्म्स को पढ़िए, धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते आपके दिमाग में बैठने लगेगा। ओके, तो ड्रॉ का सेकेंड फॉर्म क्या होता है, ड्रीव होता है। थर्ड फॉर्म क्या होता है, ड्रॉन होता है। क्या होता है, drawn, D R A W N. Okay, इस तरह से। गेट का क्या होता है, तो गेट का होता है सेकेंड फॉर्म गॉट और थर्ड फॉर्म होता है गॉटेन।
ओके, इस तरह से। एंड then explain. अभी एक्सप्लेन का सेकेंड फॉर्म क्या होता है? एक्सप्लेन्ड होता है। क्या होता है? इसमें हम ईडी लगाते हैं, एक्सप्लेन्ड, इस तरह से। और थर्ड फॉर्म भी सेम ही होता है, एक्सप्लेन्ड ही होता है। नेक्स्ट क्या है? प्ले। तो इसमें भी अगेन आपको ईडी ही लगाना है, प्लेड और प्लेड। ओके, ठीक। अब यहाँ पर देख लेते हैं तो फील का सेकेंड फॉर्म क्या होगा? फील का, फील मतलब क्या होता है? अनुभव करना, राइट। तो फील का सेकेंड फॉर्म क्या होगा? Felt, F E L T, F E L T. और थर्ड फॉर्म क्या होगा? F E L T, felt ही होगा। ओके, इस तरह से फील का second form felt, third form felt. आप इसको कैसे पढ़ सकते हो? फील, फेल्ट, फेल्ट। ठीक है, कैसे पढ़ना है? देखो ऐसे पढ़ने का, ऐसे नहीं बोलने का कि फर्स्ट फॉर्म ये होगा, सेकेंड फॉर्म ये होगा, थर्ड फॉर्म ये होगा, ऐसे नहीं। जब आपसे कोई पूछे तब आपको बताना है ना, आप इसको कैसे, आप, मतलब कैसे याद कर सकते हो। ठीक है, तो abuse, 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 act, acted, acted, फिर add, added, added, ask, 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 इस तरह से आप इसको पढ़ सकते हो। यहाँ पे feel, felt, felt, feel, felt, felt. Next है फिनिश्ड। अब इसमें आपको क्या लगाना है? ईडी। सेकेंड फॉर्म बनाने के लिए आपको क्या, मतलब इसका सेकेंड फॉर्म लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इसमें ना ईडी लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगी? फिनिश्ड। थर्ड फॉर्म भी क्या होगा? फिनिश्ड ही होगा। एंड then give. अब गिव का क्या होगा? इसमें ईडी लगाओगे क्या? नहीं, इसमें ईडी नहीं लगाते हैं। गिव का सेकेंड फॉर्म होता है गिव और थर्ड फॉर्म क्या होता है? गिवन। तो यहाँ पर हमको लिखना है गिवन। ओके, इसको आप कैसे पढ़ेंगे? Give, gave, given. Next keep. अब कीप का क्या होता है? तो फील और कीप का ना सेम ही होता है। जैसे फील का सेकेंड फॉर्म फेल्ट हुआ था तो कीप का क्या होगा? केप्ट। फील का फेल्ट तो कीप का केप्ट। चलो लिख देते हैं केप्ट, और थर्ड फॉर्म भी यही होता है, केप्ट ही होता है। फिर किल, इसमें आपको अगेन ईडी लगाना है। नो, नो का क्या होगा? नो का, अ, सेकेंड फॉर्म क्या होगा? तो नो का सेकेंड फॉर्म होगा न्यू। देखो जैसे मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, यहाँ पर देखो क्या था? ड्रॉ, लास्ट में क्या आया था? डब्ल्यू आया था। तो यहाँ पर इसका सेकेंड फॉर्म क्या हुआ था? ड्रीव, ड्रॉन, राइट। तो इसी तरह से यहाँ पर भी होगा नो का न्यू और थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा? नोन। ओके, इस तरह से एन ओ डब्ल्यू एन, जैसे यहाँ पर हुआ था ना, अ, ए डब्ल्यू एन, तो इसी तरह से यहाँ पे डब्ल्यू एन, मतलब इसमें देखो डब्ल्यू एन लास्ट में आया था, इसमें भी ई डब्ल्यू, तो इसमें भी ई डब्ल्यू। ओके, अब लाफ, तो लाफ का क्या होगा, इसमें आपको अगेन ईडी लगाना है। क्या लगाना है, ED, L A U G H E D. Okay, laugh का क्या होता है, लाफ, और थर्ड फॉर्म भी यही होता है। अब नेक्स्ट क्या है, लर्न। तो लर्न का क्या होगा ना, देखो इसमें हम लगा देंगे ईडी, ओके, लर्न और यहाँ पर लर्न, दोनों में ईडी लगाएंगे, ठीक है। पहले कैसे लिखते थे ना, पहले इस तरह से लिखा करते थे L E A R N T, ठीक है, लेकिन अभी चेंज कर दिया है, अभी ना ईडी आ गया है। पहले इसका सेकेंड फॉर्म इस तरह से होता था, मतलब लास्ट में ना एन टी लगाते थे, मतलब टी लगाते थे, ओके, लेकिन अभी ऐसा लिखते हैं तो आप लोग को भी ऐसा ही लिखना है। लर्न में आपको क्या करना है, सेकेंड फॉर्म के लिए ईडी लगाना है और थर्ड फॉर्म के लिए भी ईडी ही लगाना है। फिर लीव, अब लीव का क्या होगा, तो लीव का होगा सेकेंड फॉर्म लेफ्ट और थर्ड फॉर्म क्या होगा, लेफ्ट होगा। तो यहाँ पर हमने लिख दिया लेफ्ट, ओके, इस तरह से। एंड then rich, अभी इसमें अगेन आपको ईडी लगाना है, तो रिच का सेकेंड फॉर्म क्या होगा, रिच्ड, ईडी, और थर्ड फॉर्म भी वही होगा, रिच्ड। नेक्स्ट रिंग, अब इसका सेकेंड फॉर्म क्या होगा, तो इसको आप समझ लो एक बार। रिंग का सेकेंड फॉर्म होगा रैंग और थर्ड फॉर्म होगा रंग, ओके, इस तरह से। देखो रिंग का सेकेंड फॉर्म रैंग और थर्ड फॉर्म रॉन्ग, इसको आप कैसे पढ़ोगे, रिंग रैंग रंग, रिंग रैंग रंग, ओके। सेट, तो सेट का सेकेंड फॉर्म क्या होता है और थर्ड फॉर्म क्या होता है, तो सेट में कुछ भी चेंज नहीं होता है, जो फर्स्ट फॉर्म रहेगा वही सेकेंड फॉर्म भी रहेगा और वही थर्ड फॉर्म भी रहेगा। तीनों क्या होते हैं इसमें सेम ही होते हैं, मतलब कुछ कुछ Verbs तो ऐसे होते हैं ना जिनका फर्स्ट सेकेंड और थर्ड फॉर्म तीनों क्या होता है सेम होता है, उसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप जैसा है वैसा ही लिख दो, ओके, जैसे कि सेट। चलो कुछ और Verbs देख लेते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, स्पीक। अब स्पीक का सेकेंड फॉर्म होता है स्पोक और थर्ड फॉर्म होता है स्पोकन। चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, स्पीक का सेकेंड फॉर्म होता है spoke, S P O K E, और थर्ड फॉर्म होता है स्पोकन, ओके। नेक्स्ट स्पेंड, अब स्पेंड का सेकेंड फॉर्म क्या होता है, तो देखो स्पेंड का होता है spent, S P E N T, third form भी यही होता है स्पेंट। नेक्स्ट स्टडी, अब स्टडी का सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म क्या होगा, सोचना पड़ेगा हमको क्या होगा। तो इसको आप कैसे समझ सकते हैं, लास्ट में वाई आया ना, जैसे देखो इसमें क्राई में क्या आया था, लास्ट में वाई आया था तो हमने क्या लगाया था, वाई को हटा दिया था, आई ई डी लगा दिया था, राइट। तो अभी यहाँ पर भी आपको वही करना है, वाई को हटा दो और आई ई डी लगा दो, आपका सेकेंड और थर्ड फॉर्म मिल जाएगा। तो स्टडीड क्या हो जाएगा, इसका सेकेंड फॉर्म क्या होगा, स्टडीड, और थर्ड फॉर्म भी सेम यही होगा, स्टडीड ही होगा, ओके, स्टडीड।
अब स्विम, अब स्विम का क्या होगा? तो देखो स्विम का सेकेंड फॉर्म होता है स्वैम और थर्ड फॉर्म होता है स्वम। टॉक, अगेन आपको इसमें ईडी ही ऐड करना है। टॉक का सेकेंड फॉर्म होता है T A L K E D, last में आपको ईडी लगाना है और थर्ड फॉर्म के लिए भी ईडी ही लगाना है। टीच, टीच का क्या होता है? तो टीच का सेकेंड फॉर्म होता है टॉट और थर्ड फॉर्म भी क्या होता है? टॉट होता है। तो चलिए लिख देते हैं T A U G H T, taught हो गया और फिर थर्ड फॉर्म में भी यही आएगा T A U G H T, taught. Watch, अभी वॉच का सेकेंड फॉर्म क्या होता है? तो देखो इसमें हमको लगाना है ईडी, इस तरह से वॉच्ड, इसमें भी ईडी लगाना है। फिर राइट, राइट का सेकेंड फॉर्म होता है रॉट और थर्ड फॉर्म होता है रिटेन। चलो यहाँ पे लिख देते हैं रॉट और थर्ड फॉर्म होता है रिटेन। अब विन का, विन का सेकेंड फॉर्म क्या होता है? तो देखो विन के ना सेकेंड और थर्ड फॉर्म दोनों सेम ही होते हैं। विन का सेकेंड फॉर्म होता है वन और थर्ड फॉर्म होता है वन, मतलब विन वन वन। ओके, इस तरह से आप पढ़ सकते हो। चेंज, चेंज का सेकेंड फॉर्म क्या होगा? ईडी लगाना है, चेंज्ड, और थर्ड फॉर्म भी वही होगा, चेंज्ड ही होगा। तो लिख देती हूँ मैं यहाँ पर चेंज्ड। ओके, नेक्स्ट दो और बचे हुए हैं। तो ब्रिंग का क्या होगा? ब्रिंग का सेकेंड फॉर्म होगा ब्रॉट और थर्ड फॉर्म भी होगा ब्रॉट। तो चलिए लिख देते हैं हम यहाँ पर brought, B R O U G H T, ये तो सेकेंड फॉर्म हो गया, and third form brought, B R O U G H T, ठीक है, दोनों सेम ही है। अब रन का क्या होगा? तो देखो रन का होता है ना, रन का सेकेंड फॉर्म होता है रैन और थर्ड फॉर्म क्या होता है? रन होता है। रन रैन रन। ओके, यहाँ पर फर्स्ट और थर्ड फॉर्म क्या होते हैं? सेम होते हैं, बस जो सेकेंड फॉर्म होता है ना वो चेंज होता है। रन का क्या होता है? रैन रन। ओके, समझ में आया आपको? तो यहाँ पर कुछ मैंने आ, कुछ ही वर्ब्स लिए थे, ये पूरे नहीं है, ठीक है, मैंने कुछ ही वर्ब्स लिए थे जो आपको ज़्यादातर करके काम आएंगे जब आप टेंसेस पढ़ोगे, वॉइस पढ़ोगे या फिर डिग्री पढ़ोगे तो वहाँ पर, ठीक है। तो आप एक काम करिए, सबसे पहले तो इन सभी का आप स्क्रीनशॉट ले लो, कहीं पे इसको सेपरेटली एक ग्रामर की नोटबुक बनाओ और उसमें लिख करके रखो, ताकि आपको मतलब जब भी ज़रूरत पड़े तो आप उसको खोल करके देख सकते हो। तो सबसे पहले आप स्क्रीनशॉट ले लो इसका। तो बच्चों आज के इस वीडियो में हमने क्या देखा? Formsofverbs, राइट। अब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा ग्रामर का, उसमें हम स्टार्ट करने वाले हैं टेंस। तो जिन बच्चों को भी टेंस में प्रॉब्लम है, उनको टेंस नहीं आता है, समझ में नहीं आता कि फ्यूचर है, प्रेजेंट है या फिर past है, तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, आप अगला वाला वीडियो जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए अभी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए।